हेलो दोस्तों मैं हुरुपाली और आर्क्राउंड रेसिपीज में आपका स्वागत है तो आज हम बना रहे हैं और एक इंस्टन्ट और टेस्टी टोमेटो की सबजी रेसिपी तो चले इसे बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिए है पके हुए चार टमाटर इसको मैंने अच्छे से पानी से धो लिया है अब हम इसे कट कर लेंगे यह कम समय में बनने वाली और टेस्टी टमाटर की सबजी है आप इसे रूटी चापाती के साथ या फिर ब्रेकफस्ट के साथ अगर आपको जादा खटी पसंद है तो आप इसे रहने दे तो इसको हम रफली कट कर लेंगे आप चाहे तो यहाँ पे फाइन चप भी इसको कर सकते हैं और अगर आप चैनल पे पहली बार आए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो इस तरह से हमने पूरे टमाटर को कट कर लिया है और साथ ही हमने हापे लिया है एक प्याज इसको भी हम रफली कट कर लेंगे अगर आप प्याज टमाटर का कॉंबिनेशन खाना पसंद करते हैं तो आप यहापे दो प्याज भी यूज कर सकते हैं या फिर बिना प्याज के भी इसे बना सकते हैं पर इसमें थोड़ा सा तो प्याज डालेंगे तो यह अच्छा स्वाद बनेगा तो यहापे प्याज टमाटर हमारे कट हो गए है तो चली अभी से बनाते हैं तो यहां पर मैंने लिया पैन इसमें लिया है थोड़ा सा ओईल आप चाहे तो ओल्ल भी यूज कर सकते हैं फिर हम इसमें डालेंगे राई एक छोथाई चमच इसको हम पहले चटकने देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे एक चोताई चम्मत जीरा और फिर गैस की फ्लेम लो करके इसमें हमने डालना है प्याज और प्याज को अच्छा सुनेरा रंगाने तक भुन लेना है तो इस तरह से हमने प्याज को भुनना है और साथी आपे मैंने लिया है लहसुन अद्रक का पेस्ट लगभग आधा चमच यहाँ पे आप लहसुन को दरदरा सा पिस्के भी डालेंगे तो उसका स्वात अच्छा आता है और फिर यहाँ पे हम इसमें डालेंगे एक करीपत्ता यहाँ पे गैस की फ्लेम जादा हाई नहीं रखनी है नहीं तो प्याज जो होता है वो थोड़ा सा जल जाता है तो हमारी सब्जी का स्वात थोड़ा अलग हो जाएगा तो इस तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको अच्छे से सुने रहा होने तक भून लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे कुछ मासाले तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने जिससे हमारी सब्जी में अच्छा तीखा पनाता है और फिर मैं आपी लूँगी आधा चमच कश्मीरी लाल मिर्च जिससे हमारी सब्जी का जो टेक्चर होता है वो अच्छा बनता है और फिर साथी मैंने लिए है थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा धनिया पाउडर और बस इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हमारा टमाटर और इन मसालों को टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर हम इसमें डालेंगे स्वादा अनुसार नमक और नमक डालने के बाद टमाटर जल्दी से पक जाते हैं तो इसको अच्छे से मिक्स करके मेडियम टू हाई फ्लेम पे हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे और साथ यहां पे मैंने लिए है थोड़ी सी भूनी हु और सब्जी में मिलाना है इसको इससे क्या होगा कि सब्जी में एक अच्छा सा क्रिस्प और स्वाद बन के तयार हो जाता है अगर आपको यह पसंद नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं तो यह देखिए लगबग हमारी सब्जी पक गई है अब हम इसमें डाल देंगे हम दो फ्लेम पे पका लेना है और फिर हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया इसको मिक्स कर देंगे और यह लेजिए हमारी टमाटर की आसान शी सब्जी बन के तयार है ना ज्यादा समय लगता है ना ज्यादा इंगेडियेंट तो इस तरह से आज हमने बनाई एक आसान श्वादिश टमाटर की साइड डिश रेसिपी अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेर करना ना भूले और साथी अगर आप चैनल पे पहली बार आये है तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल आर क्राउन रेसिपीज और हां बेल एकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूले ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो फिर मिलेंगे अगले शुकरवार ऐसी ही और एक नई और आसान रेसिपी के साथ तब तक के लिए पूरा वीडियो एंड तक देखने के लिए तक यू मैं फ्रेंट